गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स, मेरा नाम Himanshu joshi है और आज मैं एक ऐसे विषय पर बात करने वाला हूं जो बहुत सारे लोग जानना चाहते हैं और मोटे मोटे तौर पर इस विषय पर ज़्यादा कंटेंट अवेलेबल नहीं है कहीं पर भी। Need Analysis एक ऐसा विषय है, एक ऐसा शब्द है जो आपको प्रोफेशनल बनाने में हेल्प करता है, अपने आप को प्रोफेशनल प्रोजेक्ट करने में हेल्प करता है। मार्केट में बहुत सारे लोग घूम रहे हैं, लेकिन बिना Need Analysis की अगर आप प्रोस्पेक्ट के साथ कुछ भी बात करेंगे, प्रोस्पेक्ट आपके प्रपोजल को फेंक सकता है, रिस्पॉन्स नहीं दे, और आपको आश्चर्य होता रहेगा कि क्यों रिस्पॉन्स नहीं मिल रहा है, आपको पता भी नहीं चलेगा कि क्यों रिस्पॉन्स नहीं मिल रहा है। इसलिए नहीं मिल रहा है क्योंकि जो भी आपने सॉल्यूशन दिया उसका कहीं पर भी उसकी नीड के साथ कनेक्शन नहीं है, और अगर कनेक्शन किया है आपने तो आपने आइडेंटिफाई करके बताया हुआ है नीड, उसका आइडेंटिफाई नहीं करवाया हुआ है, है ना। सो family first जो डायरी है, इसमें जो आप देखेंगे पेज नंबर 65 पर, पेज नंबर 65 पर लाइफलाइन Need Analysis है। ये जो दो पेज है 65 66 पेज नंबर जो है, यहाँ पर जो ये जो पूरा पेज है, मेरी बात बहुत ध्यान से सुनना, इस चीज को अगर आपने मास्टरी हासिल कर लिया, बहुत Simple है, रॉकेट साइंस नहीं है, एमबीए करने की जरूरत नहीं है, पीएचडी करने की जरूरत नहीं है, है ना। बहुत Simple है, लाइफ बहुत Simple है और लाइफ को Simple ही रहने दीजिए। इतनी Simple चीज है कि अगर इसके ऊपर आपने मास्टरी हासिल कर ली तो आपको फाइनेंशियल एडवाइजरी में, लाइफ इंश्योरेंस एडवाइजरी में कोई भी टच नहीं कर सकता है। इतने आप पावरफुल और मास्टर हो जाएंगे, कंट्रोल आपके हाथ में आएगा, है ना। समझना पड़ेगा। देखिए, जो आप अपने हाथ में वो डायरी ले लीजिए और वहां पर देखेंगे कि लेफ्ट साइड में पेज नंबर 65 की बात करूं, लेफ्ट साइड में वहां पर करंट एज लिखा हुआ है, है ना, करंट एज लिखा है। वहां पर प्रोस्पेक्ट की उस समय की एज लिख दीजिए जिस समय आप Need Analysis कर रहे हैं, है ना। से फॉर एग्जांपल 30 इयर्स की एज, रिटायरमेंट एज लिख दीजिए, कौन सी एज में वो रिटायरमेंट लेना चाहता है। वो बोलता है कि मैं 55 में लेना चाहता हूँ या 60 में लेना चाहता हूँ, जो भी वो व्यक्ति बोलता है वो एज लिख दीजिए। आज का साल लिख दीजिए, उसके नीचे देखेंगे 20 लिखा हुआ है, आगे खाली जगह है, तो वहां पर 2019 या 2020 जो भी साल में आप Need Analysis करें वो लिख दीजिए। और रिटायरमेंट एज के नीचे लिखेंगे वो साल जिस साल में वो रिटायर होने वाला है, है ना। यानी अभी अगर वो व्यक्ति 30 साल का है और वो 30 साल बाद रिटायर होने वाला है, तो अभी 2019 है तो बाद में 30 साल के बाद की डेट लिख, साल लिख देंगे यहाँ पर। और मैं ऐसा रिकमेंड करूंगा कि ये जो पूरी लाइन है ना, ये जो पेज नंबर 65 पर लाइन है, इसमें 5-5 साल से आप मार्किंग कर लीजिए। उसकी जितनी भी एज आते हैं, जितना भी पीरियड आता है, 30 year, 15 year, 20 year, whatever, तो 5-5 साल से मार्किंग कर लीजिए। इससे क्या होगा, आपको मार्किंग करने में सुविधा रहेगी और दिखने में भी थोड़ा अच्छा दिखेगा। ओके, एक बात खास ध्यान रखना है आपको कि जब कभी भी आप ये वाला पेज यूज करते हैं, बल्कि मैं कहता हूं कभी भी सेल्स कॉल पर जाते हैं आप, तो हमेशा प्रोस्पेक्ट के सामने जो कुछ भी आप लिखें वो दो कलर के पेन से लिखिए, एक ही लिखिए रेड कलर से और एक लिखिए ग्रीन कलर से, है ना। कलर का बहुत फर्क पड़ता है। रेड कलर से क्या लिखेंगे, वो सारी नीड जो उस व्यक्ति की जरूरत है, आवश्यकता है, वो सारा अमाउंट, वो सारी बातें जो रेड कलर से लिखेंगे। और जो ऑलरेडी हो चुका है, उसने जो इन्वेस्टमेंट कर दिया है या जो भी उसके सेविंग है, जो कुछ भी आने वाला पैसा है वो सारा पैसा आप ग्रीन कलर से लिखेंगे। अब आप जानते हैं बाय डिफॉल्ट है ना, मेरा भी आपका भी सबका बाय डिफॉल्ट रेड कलर ज्यादा दिखेगा और ग्रीन कलर कम दिखेगा। इसका मतलब क्या है, बिना बोले उस व्यक्ति को पता चलेगा कि जिंदगी में खतरा है, है ना। और कलर का अपना असर होता है, तो वहां पर आपको साइकोलॉजिकल बेनिफिट मिलता है और उस व्यक्ति को भी साइकोलॉजिकल समझ में आता है कि ओके रुको, मुझे कुछ विचार करने की जरूरत है, है ना। सो जो भी अब ये आपने मार्किंग कर लिया। अब आपने पेज नंबर 1 से लेकर और 64 तक जितना कुछ भी किया आपने, वहां पर आपके पास बहुत सारा इनपुट डेटा आया है। तो जो जो भी पैसा आने वाला है, है ना, उसने बोला होगा आपको मेरे पास एक एफडी है, एक म्यूचुअल फंड है, गोल्ड है, जमीन है, what ever, तो जो भी आने वाला है उसका मार्किंग कर दीजिए आने वाले साल में। से फॉर एग्जांपल एफडी है, 2 लाख रुपए का एफडी है, मैच्योर होकर 4 लाख हो जाएगी वो, और वो 5 साल बाद मैच्योर होने वाली है, है ना। तो 2024 में उसका मार्किंग कर देंगे कि 4 लाख रुपया आने वाला है एफडी से। तो जो भी आने वाला पैसा है उसको आप ग्रीन कलर से मार्किंग कर देंगे। Simple है, इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है। ओके, दूसरा, अभी कौन कौन सी नीड है, जाने वाला कौन सा है, तो आपने उससे पूछा ही है इनसे पहले पेजेस में कि आपकी कौन कौन सी नीड है। एंड पेज नंबर 66 को ओपन करिए। अभी देखिए वहां पर है ना बैलेंस शीट, लाइफ की बैलेंस शीट लिखा हुआ है। फ्रेंड्स मेरी बात बहुत ध्यान से सुनना, अगर आपने ये बैलेंस शीट बनाना सीख लिया, बहुत Simple है, ये बैलेंस शीट बनाना सीख लिया तो कोई भी चार्टर्ड अकाउंटेंट, कोई भी सलाहकार आपके आड़े नहीं आ सकता है, है ना। क्यों? क्योंकि जो चार्टर्ड अकाउंटेंट होता है ना, वो लाइफ के बैलेंस शीट का एक्सपर्ट नहीं होता है, वो अकाउंटिंग की बैलेंस शीट का एक्सपर्ट होता है, वो बुक्स ऑफ अकाउंट्स लिखता है, है ना। तो और जो हो चुका है उसका एक्सपर्ट होता है। ये जो बैलेंस शीट बनाने वाला व्यक्ति होता है वो होने वाली घटनाओं का एक्सपर्ट होता है, है ना। तो ये आपका विषय है, वो सीए का विषय नहीं। ये बैलेंस शीट अगर आपने बनाई तो सीए बाय डिफॉल्ट पूरे पिक्चर में से निकल जाएगा, है ना। आप प्रोस्पेक्ट को भी बता पाएंगे कि सीए ने ये क्यों नहीं बताया आपको अभी तक, right. So balance sheet of life में अगर आप देखेंगे लेफ्ट साइड में, तो वहां पर लिखा हुआ है इन केस ऑफ सर्वाइवल। अब कोई भी व्यक्ति के जीवन में दो ही घटनाएं हो सकती है इंश्योरेंस के रेफरेंस में, एक होता है केस ऑफ सर्वाइवल, एक होता है केस ऑफ डेथ। तो सर्वाइव, अगर वो जिंदा रहा तो कुछ नीड आएगी, अगर उसकी डेथ हो गई तो कुछ नीड आएगी। पहले सर्वाइवल वाली नीड भरनी है, क्योंकि हम क्यों किसी को बोले कि भाई मर गए तो, है ना, हम जिंदा रहने की बात करेंगे। और हर व्यक्ति, कोई व्यक्ति मरने की बात नहीं सुनना चाहता, जिंदा रहने की बात सुनना चाहता है। सो हम यहाँ पर क्या करेंगे, उसको बोले ठीक है, आप सर्वाइव किए तो कौन कौन सी नीड है वो चेक कर लेते हैं। सबसे ऊपर लिखा हुआ है रिटायरमेंट फंड। अभी रिटायरमेंट फंड कैसे निकाला जाता है, इसका सही तरीका जो है वो आप मेरा एक वीडियो देखेंगे, सेल्स प्रेजेंटर न्यू, मैं रिपीट कर रहा हूं, सेल्स प्रेजेंटर न्यू, ऐसा वीडियो सर्च करेंगे मेरे चैनल पे अगर आप, तो वहां पर आपको उस वीडियो में खाना न रह जाए वाला एक वीडियो, एक पिच मिलेगा, खाना न रह जाए। उसमें जो तरीका दिया हुआ है कैलकुलेट करने का, रिटायरमेंट प्लानिंग का कितना फंड चाहिए, वो तरीके से आप फंड निकाल लीजिए। यहाँ पर खाना न रह जाए वाले तरीके से यहाँ पर अमाउंट निकल कर आएगा, ठीक है। दूसरा, उसके बाद है बच्चों का एजुकेशन, बच्चों का मैरिज, बच्चों का एजुकेशन, जितने भी बच्चे हैं उसके एजुकेशन और मैरिज का यहाँ पर डिटेल आप डाल देंगे। फिर है फैमिली हेल्थ एक्सपेंसेस, उसको कितने एक्सपेंसेस की जरूरत पड़ेगी, कितने एक्सपेंसेस की प्लानिंग करनी है, वो सारी नीड यहाँ पर लिख देंगे। फिर है सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी, हम सामाजिक प्राणी हैं और बहुत सारे के वार त्यौहार होते हैं, बहन बेटी आते रहते हैं, बहुत सारे प्रसंग होते हैं, तो आपको बहुत सारा खर्चा करते रहना पड़ता है ना। आप रहें तो आपको ये करना ही पड़ेगा, नहीं रहे तो भी करना पड़ेगा, तो वो सारे एक्सपेंसेस।
देखो क्या होता है, आप समझना पड़ेगा, फाइनेंशियल प्लानिंग के रेफरेंस में समझना पड़ेगा। लोगों ने ये सारे खर्चे प्लान नहीं किए होते हैं, है ना। अब पता है दिवाली पे नए कपड़े खरीदेंगे, दिवाली पे हम पटाखे खरीदेंगे, मिठाइयाँ खरीदेंगे, शायद घूमने भी जाएंगे, इसकी प्लानिंग नहीं की होती है पूरे साल भर। परिणाम क्या होता है, वो जो बोनस का पैसा आया होता है, जो अचानक से कुछ बेनिफिट हुआ होता है, वो लमसम पैसा इन सब चीज़ों पर खर्च हो जाता है। लेकिन अगर इसकी जगह जब हमें पहले से पता है दिवाली पे घूमने जाएंगे, हम पहले से पता है दिवाली पे नए कपड़े खरीदेंगे, दिवाली पे पटाखे जाएंगे, मिठाइयाँ होगी, गेस्ट आएंगे, रिलेटिव्स आएंगे, और हमें सपोज एग्जाम्पल है कि 25,000 चाहिए, तो अगर आप पहले ही महीने से 2-2 हज़ार रुपये उसके साइड में रखना शुरू करेंगे तो वो जो लमसम बोनस आएगा ना, उस पर नजर डालने की जरूरत नहीं पड़ेगी, तो उसको आप इन्वेस्ट कर पाएंगे। पर होता क्या है, कोई भी ऐसी घटना होती है, आपके पास जो भी थोड़ा बहुत बचा खुचा पैसा होता है वो इन सब घटनाओं में चला जाता है, क्योंकि प्लानिंग नहीं की होती है, इसलिए उसको बचत भी नहीं कर सकते हैं, है ना। सो लमसम बोनस आया तो लमसम इन्वेस्ट होना चाहिए, लेकिन वो खत्म लमसम एक्सपेंस हो जाता है, है ना। सो आपको क्या करना है, यहाँ पर जो भी सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटीज है उसके उसको पूछ लीजिए मोटे मोटे तौर पर कितना, और वो यहाँ पर मार्किंग कर दे, और इस तरह उसको करना ही पड़ेगा जब तक वो जिंदा रहा तब तक, है ना। सो सपोज अभी उसकी उम्र 30 साल है और वो कहता है 20,000 रुपये मेरा महीने का खर्च होने वाला है ऑन एन एवरेज, तो उसको बताइए कि इंटू 30 करते तो कितना रुपया होता है, वो अमाउंट यहाँ पर आप लिख देंगे। फिर है लाइबिलिटीज। देखो अगर वो व्यक्ति बिजनेसमैन है तो ये अमाउंट लिखा जाना बहुत जरूरी है, अगर वो प्रोफेशनल है तो यहाँ पर वो अमाउंट लिखा जाना बहुत जरूरी है। लाइबिलिटीज क्या क्या है उसकी, बिजनेस लाइबिलिटीज क्या क्या है, ठीक है, क्योंकि अगर वो जिंदा रहा तो भी उसको वो चुकाना पड़ेगा, है ना, उसको एक्स्ट्रा प्लान करना पड़ेगा उस व्यक्ति को, वो कि ये अदरवाइज पैसा कहाँ से दूंगा मैं, राइट। सो इसके बाद अच्छा ये सारी चार चीजें आपने इन केस ऑफ सर्वाइवल लिख ली। अब राइट साइड में आप देखेंगे तो इन केस ऑफ डेथ लिखा हुआ है, तो अब रिटायरमेंट, डेथ होगी तो रिटायरमेंट तो होगा नहीं, तो उसकी जगह उसके परिवार वालों को खर्चा चाहिए, तो उसको बोलते हैं मेंटेनेंस एक्सपेंसेस, है ना। तो यहाँ पर मेंटेनेंस एक्सपेंसेस आपको लिखना है। मेंटेनेंस एक्सपेंसेस क्या होता है, बहुत Simple है। अभी जो व्यक्ति, मेरी बात को बहुत ध्यान सुना, अभी जो व्यक्ति पर मंथ एक्सपेंसेस कर रहा है, उदाहरण के तौर पे 25,000, है ना, सो पर मंथ एक्सपेंसेस कर रहा है, इंटू 12 करेंगे, यानी साल भर का हो गया तो 3 लाख साल का हो गया, 25,000 महीने का तो 3 लाख साल का हो गया, है ना। और वो कितने साल तक कमाता, अर्निंग कब तक करता है, तो सपोज अभी उसकी उम्र 30 साल है और वो 60 साल तक अर्निंग करता है, तो अभी अगर महीने का साल का खर्चा 3 लाख रुपया है तो 30 साल का कितना होता है, 90 लाख रुपया। तो ये 90 लाख रुपया उसका मेंटेनेंस एक्सपेंसेस है, ठीक है, उसके परिवार वालों को इतना रुपया चाहिएगा। तो कैलकुलेशन बहुत Simple. अच्छा एक चीज और समझना, इसमें है ना वो इन्फ्लेशन और ये सब डालने की जरूरत नहीं है, है ना। आरबीआई अपना काम कर रहा है, इकोनॉमी अपना काम करती है, इन्फ्लेशन को आप कंसिडर करने की जरूरत नहीं है आपको। क्यों जरूरत नहीं है? क्योंकि उदाहरण के तौर पे अगर आप उस व्यक्ति को 90 लाख रुपए का सम एश्योर्ड दे रहे हैं, मैंने अभी ये नहीं बोला देना है, वो मैं बाद में बताता हूं आपको, 90 लाख रुपए का अमाउंट उसको मिलना चाहिए, डेथ हो गई तो उसके परिवार वालों को 90 लाख रुपए के अमाउंट की जरूरत पड़ेगी, ओके। सो अगर आपने उसको इस तरह से इस तरह का प्लानिंग किया कि उसको उसकी अनफॉर्चुनेटली डेथ होने पर 90 लाख रुपया परिवार वालों को मिलेगा। अब परिवार वाले क्या करेंगे, उसको कहीं ना कहीं तो इन्वेस्ट करेंगे, है ना, कहीं ना कहीं रखेंगे उस पैसे को, घर पे तो लॉकर में रखेंगे नहीं, तो जहां पर भी रखेंगे उसमें से हर महीने की 1 तारीख को 25,000 रुपया निकाल कर लाए, घर चल रहा है। देखो वो था तो भी 25,000 आ रहा था, नहीं है तो भी 25,000 आ रहा है। दूसरे महीने फिर घर वाले जाएंगे, 25,000 बैंक से निकाल कर लाएंगे, है ना। और अगर ये 25-25 हज़ार निकालते रहेंगे तो ये पैसा कितने साल तक चलेगा, 30 साल तक। वो व्यक्ति 30 साल तक कमाता है, यहाँ 30 साल तक उसके वो नहीं है, man may die but his income should not die, तो यहाँ इनकम नहीं डाई हुई है उसकी ना, तो उसको खर्चा मिलता रहेगा परिवार वालों को। अच्छा, अब बात आती है महंगाई का क्या होगा, तो आपको समझना पड़ेगा कि अभी अगर उस व्यक्ति ने पैसा, डेथ हो गई उसकी, उसके परिवार वालों ने पैसा कहीं इन्वेस्ट किया तो कुछ तो रिटर्न मिल रहा होगा ना वहां पर, और जहां पर भी जितना भी रिटर्न मिल रहा होगा ये रिटर्न लगभग लगभग उतना ही होगा जितना महंगाई होगी, है ना। आपका जो महंगाई और जो ब्याज है, जो रिटर्न है और जो आपका इन्फ्लेशन है, ये दोनों पैरेलल चलते रहते हैं। आपने सुना होगा, है ना, इसमें ज़्यादा इकोनॉमिस्ट बनने की जरूरत नहीं, बहुत Simple है। आपने सुना होगा बहुत बार आरबीआई के ऊपर प्रेशर आता है कि रेपो रेट कम करो ताकि हम ब्याज कम कर सकें, ताकि क्योंकि महंगाई कम हो रही है, है ना। तो कभी भी ऐसा नहीं होगा कि परमानेंटली महंगाई 2% है और रिटर्न 10% मिल रहा है, ऐसा नहीं होता। ये पैरेलल चलता रहता है, मोटे मोटे तौर पर पैरेलल चलता है। तो अभी वो जो 90 लाख रुपये उसके घर वालों के पास है और उस 90 लाख रुपए में से उन्होंने पहले महीने तो 25,000 ही निकाला, बाकी के पैसे पर ब्याज मिलेगा ना उसको, वो उतना ही होगा जितना महंगा। तो वो ऐसा कर सकते हैं कि जो 25,000 प्लस जितना भी उनको महंगाई बढ़ी है उतना निकलेंगे, तो वो रेट ऑफ रिटर्न जो है वो इन्फ्लेशन को कवर करता रहेगा लाइफ टाइम, इसलिए उसका चिंता करने की जरूरत नहीं है। सो मेंटेनेंस एक्सपेंसेस का मतलब क्या हुआ, एक ऐसा अमाउंट जो उसके नहीं रहने पर घर वालों को same standard of living maintain करने के लिए चाहिएगा। यहां पर एक गौर करने वाली बात है, to maintain the same standard of living, ठीक है। सो मेंटेनेंस एक्सपेंसेस हो गया। इसके बाद आता है लायबिलिटीज, यानी उस व्यक्ति के ऊपर अगर कुछ लोन है तो पर्सनल लोन, जैसे कार खरीदी है तो तुरंत पे करना पड़ेगा, कुछ होम लोन लिया हुआ है, कुछ पर्सनल लोन लिया, ये सब इमीडिएटली पे करने पड़ेंगे। तो वो जितने भी लोन के लायबिलिटीज के अमाउंट है, जिंदा है तो पे कर रहा है ईएमआई, कोई टेंशन की बात नहीं है, लेकिन अगर उसकी डेथ हो गई तो ये लोन का अमाउंट इमीडिएट पे करना पड़ेगा, तो वो यहाँ पर लिख दीजिए। उसके बाद नीचे देखेंगे आप तो children 1, children 2, children 3, education, marriage, वो सर्वाइवल के केस में भी एग्जैक्ट अमाउंट होगा, डेथ के केस में भी एग्जैक्ट अमाउंट, तो सेम टू सेम कॉपी कर दीजिए। उसके बाद फैमिली हेल्थ एक्सपेंसेस, वो जिंदा रहा तो भी फैमिली को हेल्थ एक्सपेंसेस चाहिए, डेथ हो गई तो भी चाहिएगा, तो वो वहां पर लिख दीजिए। और नीचे आता है social responsibility, as it is, वो जिंदा रहा तो भी सामाजिक व्यवहार होंगे, नहीं रहा तो भी सामाजिक व्यवहार करने पड़ेंगे, खर्चे होंगे, तो वो वहां पर लिख दीजिए। और लायबिलिटीज बिजनेस की अब और ज्यादा इंपॉर्टेंट हो गया अगर वो नहीं रहा है तो। ये सारा डेटा भरने के बाद ये हुआ फैक्ट फाइंडिंग के बाद हुआ Need Analysis. Need Analysis में अब एक स्टेप, एक फैक्ट फाइंडिंग को आपने सिस्टमेटिक कर दिया, अब Need Analysis में एक स्टेप और आगे जाते हैं। देखिए हमेशा एक नियम ध्यान रखिएगा, जो मैं बहुत एग्रेसिवली कहता हूं, Need Analysis करते वक्त अपनी बुद्धि नहीं लगानी है। जब मैं ऐसा कहता हूं तो इसका मतलब क्या होता है, बहुत सारे लोग ना अपने हिसाब से कुछ फिगर निकाल कर लाते हैं। अपने हिसाब से फिगर नहीं निकालना है, प्रोस्पेक्ट ने जो बोला है वो अमाउंट यूज करना है। अगर प्रोस्पेक्ट ने बोला है कि मेरे को रिटायरमेंट पे 40 लाख रुपए चाहिए तो 40 लाख लिखिए। अगर वो बोलता है कि मेरे को 5 लाख चाहिए तो 5 लाख लिखिए, है ना। जो अपने वो खाना ना रह जाए के कंसेप्ट से जो भी कैलकुलेशन निकल कर आया है, अब क्योंकि उस वीडियो को देखेंगे तो आपको पता चलेगा कि वो सारे अमाउंट जो है वो प्रोस्पेक्ट ने बोले हैं, आपने नहीं बोले हैं, वो प्रोस्पेक्ट ने बोले हैं। तो खुद उसने बोले हैं तो अपनी बात को नहीं काट पाएगा, है ना। और यकीन मानिए आपने जो भी अमाउंट सोचा होगा ना उससे ज़्यादा ही अमाउंट निकल कर आएगा। सो अपनी बुद्धि मत लगाइए, जो सुनिए सुनिए प्रोस्पेक्ट को सुनिए वो क्या बोला है। अगर वो बोल रहा है कि मेरे बच्चे की शादी में 10 लाख रुपया चाहिए, लिख दीजिए 10 लाख। अगर वो बोलता है मेरे बेटे के एजुकेशन में 25 लाख चाहिए, लिख दीजिए 25 लाख। अगर वो बोलता है 2 लाख चाहिए तो 2 लाख लिख दीजिए, हर्ज नहीं है इसमें, है ना। सो सारा डेटा आप उसको सजेस्ट कर सकते हैं, देखिए इतना होता है लॉजिकली, है ना। तो वो जो भी एक्सपेंसेस के एस्टिमेट्स होते हैं वो सारे डेटा अवेलेबल है, तो वो आप यूज कर सकते हैं। अच्छा, सो सारा ये डेटा ले लिया। अब ये तो हुआ फैक्ट फाइंडिंग और उसको सिस्टमेटिक किया। Need Analysis का मतलब क्या होता है फ्रेंड्स, ध्यान से सुनना। Need Analysis का मतलब होता है कि कितनी रिक्वायरमेंट थी। अपन उदाहरण लेते हैं 90 लाख रुपए की, है ना। 90 लाख रुपए की रिक्वायरमेंट थी, कितना इंतजाम ऑलरेडी हो चुका है। तो पेज नंबर 1 से लेकर 60 तक में उसने जो भी डेटा दिया है आपको, उसको माइनस करना पड़ेगा कि उसका कितना अमाउंट हो चुका है ऑलरेडी, है ना। सपोज उसके पास एफडी है तो उसको माइनस करेंगे आप, शायद ऑलरेडी इंश्योरेंस है उसको माइनस करेंगे आप, है ना। वो जो भी उसने बोला है कि ये मेरे इन्वेस्टमेंट है, उन सबको माइनस कर देंगे और जो बचा हुआ अमाउंट होगा उसका टर्म प्लान देंगे आप उसको। टर्म प्लान क्यों देंगे मैं अभी बताने वाला हूं। सो उदाहरण के तौर पे मेरी सिस्टर की शादी में 5 लाख रुपए की जरूरत है, 3 लाख का इंतजाम हो गया, कितने का इंतजाम करना बाकी है, 2 लाख का इंतजाम करना बाकी है। तो 2 लाख का ही इंतजाम करना है, 5 लाख के बारे में नहीं सोचना, 3 लाख हो चुका है। ठीक वैसे ही प्रोस्पेक्ट ने भी जो जो अमाउंट बताए हैं उनमें से कितना इंतजाम हो चुका है उसको माइनस कर देंगे, बचे हुए अमाउंट का उसको सॉल्यूशन देंगे। यहां तक क्लियर हो रहा है? ओके, now अब कौन सा सॉल्यूशन देंगे तो समझना पड़ेगा। 3 तरह की नीड होती है किसी भी व्यक्ति के जीवन में, और रोटी कपड़ा और मकान नहीं, वो पॉलिटिकल नीड है ना। 3 तरह की नीड होती है इंश्योरेंस के इन्वेस्टमेंट के रेफरेंस में। एक होती है प्रोटेक्शन नीड। प्रोटेक्शन नीड का मतलब होता है कि वो अमाउंट जो ये व्यक्ति नहीं रहेगा तब जरूरत पड़ेगी, नहीं रहेगा तब जरूरत पड़ेगी। अगर है तो जरूरत नहीं है, वो कमा ही रहा है, खा ही रहा है, कोई प्रॉब्लम नहीं है, नहीं रहेगा तब जरूरत पड़ेगी। तो ऐसा कौन सा प्लान है जिसमें डेथ होने पर ही पेमेंट मिलता है, नहीं तो नहीं मिलता है, सर्वाइवल में नहीं मिलता है, तो टर्म प्लान। तो जब चेक करना पड़ेगा, जब कभी भी प्रोटेक्शन नीड है तो उसके सामने टर्म प्लान ही दिया जाना चाहिए। वहां पर आपको भले ही कमीशन कम मिलता हो, ज्यादा मिलता हो, प्रीमियम कम होता हो, ज्यादा होता हो, आपकी कॉन्टेस्ट के बारे में नहीं सोचना है, प्रोस्पेक्ट के बारे में सोचना है। उसकी नीड अगर प्रोटेक्शन की है तो उसको टर्म प्लान ही देना है, भले ही आपको कंपनी में 100% क्रेडिट मिलती हो या नहीं मिलती हो। मैं बहुत सीरियसली कह रहा हूं इस बात को, है ना। सो तो पहली नीड हुई प्रोटेक्शन नीड, टर्म प्लान देंगे उसको। दूसरी नीड हुई सेविंग नीड। सेविंग नीड का मतलब क्या होता है? सेविंग नीड का मतलब होता है कि ये वो नीड जो उसके अर्निंग फेज के दौरान आने वाली है। यानी उदाहरण के तौर पे 25 साल से नॉर्मली कमाना शुरू करता है, 55-60 तक कमाता है। ये कमाने के दौर में 25 की एज से लेकर 60 की एज तक के दौर में जो भी नीड आने वाली है, मोटे मोटे तौर पर उसको सेविंग नीड कहते हैं, है ना। यानी ये जिंदा रहेगा तो भी वो नीड होगी उसकी, डेथ होगी तो भी वो नीड होने वाली है उसकी। सो ऐसा कौन सा प्रोडक्ट है जिसमें जिंदा रहा तो भी बेनिफिट होगा, डेथ हो गई तो भी बेनिफिट होगा? तो ये होता है एंडोमेंट फैमिली प्रोडक्ट। आपकी कंपनी में उसका नाम कुछ भी हो सकता है, लेकिन यहाँ पर आप एंडोमेंट प्लान देंगे उसको, ठीक है। वो प्लान देंगे जिसमें उसको मैक्सिमम बेनिफिट मिलता हो, न कि आपको मैक्सिमम कमीशन मिलता हो। वो प्लान देंगे जिसमें उसको मैक्सिमम रिस्क कवर मिलता हो, न कि आपको मैक्सिमम क्रेडिट मिलता हो। ये मेरी बात बहुत ध्यान से सुनना, है ना। सो एंडोमेंट फैमिली प्रोडक्ट देंगे उसको। ओके, तीसरी नीड कौन सी होती है? तीसरी नीड होती है रिटायरमेंट नीड। रिटायरमेंट नीड का मतलब क्या है? रिटायरमेंट का मतलब क्या है पहले समझ लीजिए। When you stop earning money and your money start earning money for you, है ना। जब आप कमाना बंद कर देते हैं लेकिन आपके लिए आपका पैसा कमाने लगता है। कितना कमाने लगता है? जितना आपको अपना लाइफस्टाइल मेंटेन करने के लिए चाहिए। उदाहरण के तौर पे अगर आप 25,000 रुपया आपको घर चला अपनी लाइफस्टाइल को मेंटेन करने के लिए चाहिए, तो अगर आपके पास इतना फंड हो कि वहां से 25-25 हज़ार रुपये हर महीना आते रहे, that means आप रिटायरमेंट के लिए तैयार हैं। सो यहाँ पर जो भी खाना न रह जाए वाला कंसेप्ट से जो भी अमाउंट निकल कर आया है वो वहां पर देंगे। अब यहाँ पर दो सिचुएशन हो सकती है। पहली सिचुएशन तो ये हो सकती है कि उसकी अभी रिटायरमेंट का फेज है तो हम इमीडिएट एनुइटी प्लान देंगे उसको। लेकिन अब अभी अगर उसका रिटायरमेंट का फेज नहीं है, सपोज उसकी उम्र 30 साल है और वो व्यक्ति 60 साल की एज में रिटायरमेंट चाहता है, तो उसको एक्चुअल में रिटायरमेंट प्लान चाहिए 60 की एज में, लेकिन तब तक रिटायरमेंट फंड क्रिएट करना पड़ेगा। तो हम उसको एक ऐसा प्रोडक्ट देंगे इन 30 ईयर्स के लिए जिससे वो फंड क्रिएट होगा, और जब वो नीड आएगी तब वो उसको जो भी उस समय ऑप्शन अवेलेबल है आपकी कंपनी में या किसी और कंपनी में एनुइटी प्लान के, तब वो ले लेगा, या उस समय जो भी उसको करना होगा वो करेगा। तो हम उसको क्या करेंगे, उसको 30 साल तक फंड क्रिएट करने का, रिटायरमेंट फंड नहीं, रिटायरमेंट फंड क्रिएट करने के लिए कोई सॉल्यूशन देंगे जो मोटे मोटे तौर पर एंडोमेंट प्लान हो सकता है, राइट। सो हमने क्या किया, हमने पहले नीड आइडेंटिफाई की in case of survival, in case of death, उसके बाद उनके अमाउंट आइडेंटिफाई किए, उसके बाद हमने देखा कि ओके कौन सी नीड है जिसमें से कितना अमाउंट हो चुका है ऑलरेडी, और जो बचा हुआ अमाउंट है उसका हम उसको सॉल्यूशन देंगे। कौन से सॉल्यूशन देंगे वो मैंने आपको तीनों नीड टाइप के हिसाब से बताया। अब एक चीज़ बहुत ध्यान से समझना, ये मेरा पर्सनल मानना है, व्यक्तिगत रूप से मानना है, मैं और ज़रूरी नहीं है कि आप हर व्यक्ति इसको माने और आप भी इसको माने ही, लेकिन लॉजिकली आप देखेंगे तो शायद आप मेरी बात से सहमत होंगे। मैंने बहुत रिसर्च के बाद इस चीज़ को किया है। अलग अलग फिलोसॉफीज होती है, उनमें से एक ये फिलोसॉफी है। मेरा व्यक्तिगत रूप से ऐसा मानना है, और जैसे सुभाष लखोटिया जी भी कहते हैं उनके वीडियोस अगर आप देखेंगे तो, कि आपका जो घर है ना वो आपकी प्रॉपर्टी नहीं है, आपका एसेट नहीं है, वो आपकी लाइबिलिटी है।
जिस घर में आप रहते हैं वो आपका एसेट नहीं है, वो आपकी लाइबिलिटी है, ठीक है, क्योंकि उसको बेच कर आप पैसा नहीं बना लेने वाले हैं, घर खाना नहीं खाने वाले हैं, सो उसको भूल जाइए। फ्लैट अगर है ना, फ्लैट, जमीन और फ्लैट के मुकाबले में ज़्यादा पावरफुल कौन है? जमीन है। फ्लैट आपका it is not good investment, it is not investment, है ना, वो आपने एक गलती की है शायद आपने। सो ऐसा मेरा भी कहना है, सुभाष लखोटिया जी का भी कहना है। सो मैं व्यक्तिगत रूप से ऐसा मानता हूँ कि जमीन, Need Analysis करते वक्त ज़मीन को, फ्लैट को कंसिडर नहीं करना चाहिए एडजस्टमेंट करने के लिए। क्यों नहीं करना चाहिए मैं अभी बताता हूं। दूसरा, किस चीज़ को कंसीडर नहीं करना चाहिए? गोल्ड को कंसीडर नहीं करना चाहिए, खासतौर से ज्वेलरी के फॉर्म में उसको कंसीडर नहीं करना चाहिए। क्यों? क्योंकि अगर किसी को भी गलतफहमी हो कि मेरे पास तो बहुत सारा गोल्ड है, ज्वेलरी है, गलतफहमी है, है ना। आप एक बार वाइफ को बोलिए कि गोल्ड जब अपन ने लिया था तब 720 रुपया तोला सोना था, अभी 34,000 हो गया, चल बेच के रिटर्न कमा लेते हैं। वाइफ क्या करेगी आपको पता है, है ना। ऐसा नहीं होता है, ऐसा नहीं होता है। सो गोल्ड जो है, जमीन जो है, शेयर मार्केट में जो पैसा है, इनको Need Analysis के टाइम पे कंसीडर नहीं करते हैं। Need Analysis के टाइम पे शेयर मार्केट को क्यों नहीं करते हैं? Because आप कौन सा अमाउंट लेंगे, आप कौन सा अमाउंट लेंगे? आप अखबार में हेडलाइन पढ़ते हैं ना कि 4 लाख करोड़ रुपए रातों रात गायब हो गए लोगों के, कहाँ गए वो पैसा? मार्केट डाउन हो गया, है ना। 500 पॉइंट मार्केट डाउन हुआ, 4 लाख करोड़ रुपए धुल गए लोगों के। और उस पैसे को आपने कंसीडर कर रखा था उस व्यक्ति के बच्चे की शादी के लिए, या उस पैसे को आपने कंसीडर कर रखा था उसके बेटी के एजुकेशन के लिए, और मार्केट गया डाउन, क्या करेंगे? तो आपके फाइनेंशियल प्लानिंग गड़बड़ हो जाएगी। तो कोई भी जहां पर अनसर्टेन रिटर्न होते हैं, ध्यान से सुनना मेरी बात, जहां पर अनसर्टेन रिटर्न होते हैं वहां पर कोई भी ऐसा नीड को एडजस्ट नहीं करना है जो सर्टेन नीड है, है ना। अगर नीड सर्टेन है, जैसे बच्चे का एजुकेशन, बच्चे का एजुकेशन, बच्चे की शादी, बच्ची की शादी, रिटायरमेंट, है ना, ये जितने भी सर्टेन चीजें हैं उनके सामने कोई भी ऐसा इन्वेस्टमेंट नहीं कर सकते जिसमें अनसर्टेन रिटर्न हो, है ना। लोग बोलते हैं कि म्यूचुअल फंड में हाई रिटर्न है, शेयर मार्केट में हाई रिटर्न है। मैं कहना चाहता हूँ समझ लीजिए ना, हाई रिटर्न नहीं है, प्रोबेबिलिटी ऑफ हाई रिटर्न है, प्रोबेबिलिटी ऑफ हाई रिटर्न है, है ना। सो यहां पर प्रोबेबिलिटी ऑफ हायर एजुकेशन नहीं है, प्रोबेबिलिटी ऑफ मैरिज नहीं है, सो ये मैच नहीं होता है, है ना, मैच नहीं होता, वो डीएनए मैच नहीं होते दोनों नीड और प्रोडक्ट के। सो इस विषय में ज़्यादा जानकारी चाहिए तो मेरा एक वीडियो है, आप यूट्यूब चैनल पे जाएंगे तो मिलेगा, MFSIP versus life insurance, मेरे यूट्यूब चैनल पे मिलेगा, youtube.com Himanshu joshi पे जाएंगे, वहाँ पर एक वीडियो मिलेगा आपको 12 मिनट का, MFSIP versus life insurance. इस वीडियो को देखिए, इसमें बहुत विस्तार से मैंने बताया हुआ है कि क्यों म्यूचुअल फंड और शेयर मार्केट का जो है वो आप इन्वेस्टमेंट है वो, लेकिन कहां उसको कंसीडर करना है, कहां नहीं करना है, है ना। फाइनेंशियल प्लानिंग में मेरा व्यक्तिगत रूप से ऐसा मानना है, फाइनेंशियल प्लानिंग में शेयर मार्केट और SIP को कंसीडर नहीं कर सकते, because financial planning है ही सर्टेनिटी लाने के लिए लाइफ में, और यहाँ सब अनसर्टेन रिटर्न्स होते हैं, राइट और रॉन्ग। सो उस वीडियो को बहुत विस्तार से देखिएगा, आपको समझ में आएगा। सो आपने क्या किया, आपने शेयर मार्केट को माइनस कर दिया, आपने गोल्ड को माइनस कर दिया, जमीन को माइनस कर दिया। शेयर मार्केट को क्यों माइनस कर दिया मैंने आपको बताया, या शेयर मार्केट से रिलेटेड सारे प्रोडक्ट को क्यों माइनस कर दिया मैंने आपको बताया। सर्टेन नीड के सामने अनसर्टेन प्रोडक्ट नहीं दे सकते। गोल्ड एंड जमीन क्यों नहीं कंसीडर कर सकते? बहुत Simple सी चीज है। देखिए, हम मनुष्य एक सामाजिक प्राणी, भारत में तो खास तौर से इस तरह से सिचुएशन होती है। आप घर में कोई भी घटना हुई है ना, आपने क्या बोला, अरे कुछ नहीं मेरे पास जमीन है, सोना है, बेच के चला लेंगे। लेकिन अगर वो घटना होती है और आपको सोना बेचना पड़ता है, जमीन बेचनी पड़ती है, तो सामाजिक रूप से ये कोई अच्छी बात नहीं है। प्रतिष्ठा का सवाल होता है आपकी। जब लोगों को पता चलेगा अगर इसकी बेटी की शादी में जमीनें बिक गई इसकी, तो अब आप बोलेंगे नहीं नहीं मैंने तो बेटी की शादी के लिए ही जमीन खरीदी थी। लोगों को नहीं पता है ना, लोगों को नहीं पता है, बेटी को नहीं पता है, उसको ऐसा लगेगा सर जमीनें बिक गई मेरे बाप की, है ना। बच्चे को लगेगा पढ़ाने के चक्कर में जमीनें बिक गई हमारे बाप की, सो कैसा लगेगा उनको? तो आप बोलेंगे नहीं नहीं मैं तो बता दूंगा उनको पहले से, देख ये जमीन है तेरे एजुकेशन के लिए, जमीन शादी के लिए। लोगों को भी बता देंगे। जब लोगों को ये पता चलेगा कि ये जमीन इसने अपनी बेटी की शादी के लिए रखी हुई है, ये जमीन बेटे के एजुकेशन के लिए रखी हुई है, वो इंतजार ही कर रहे हैं कब बेटे के एजुकेशन की बारी है, तब आधी कीमत में तुमसे खरीद ले, क्योंकि तुमको मजबूरी है, वो बेचना ही पड़ेगा, तुमने और कोई प्लानिंग किया नहीं है, है ना। तो क्योंकि कोई प्लानिंग नहीं किया, तुमको ये जमीन ही बेचनी पड़ेगी, तो लोग तैयार इंतजार कर रहे हैं कि वो मजबूरी का फायदा उठाएं आपके। सो कोई भी दृष्टि से, आर्थिक, सामाजिक, व्यावहारिक, है ना, पारिवारिक, मानसिक दृष्टि से जमीन और गोल्ड बेचकर कोई नीड पूरा करना ये एक अच्छी प्लानिंग नहीं है, ये अच्छी प्लानिंग नहीं है, है ना। बल्कि ऐसा है कि मैं आपको एक ऐसा तरीका बता सकता हूं, आप प्रोस्पेक्ट को बोलिए कि मैं ऐसा तरीका बता सकता हूं, ना जमीन बेचने की जरूरत पड़ेगी, ना गोल्ड बेचने की जरूरत पड़ेगी, और फिर भी ये हो जाएगा, ये सारी नीड अच्छी तरह से पूरी हो जाएगी, है कि नहीं। अच्छा, दूसरी एक और चीज़ समझनी पड़ेगी आपको कि आप बोलते हैं कि नहीं मैं तो बच्चों को भी बोल दिया, परिवार वालों को भी बोल दिया। देखिए आपको समझना पड़ेगा ये आपका कॉन्फिडेंस है ना, अरे चिंता मत करो मेरे पास ज़मीन है, गोल्ड है। ये कॉन्फिडेंस क्यों है? क्योंकि आपके पास ज़मीन और गोल्ड है। अब आपकी वो नीड आई है ना, वो नीड आई तो आपने वो ज़मीन बेच दी और गोल्ड भी बेच दिया। अब आपके पास ये कॉन्फिडेंस रहेगा क्या? नहीं रहेगा। ये कॉन्फिडेंस, ये ऊंची आवाज़ में टोन से क्यों बात कर पा रहे हैं? क्योंकि आपके पास ज़मीन और गोल्ड है। जिस दिन ये बिक जाएगा ये टोन नहीं रहेगा। अच्छा, अभी आप सक्षम हैं, सबल हैं, समर्थ हैं, और फिर भी आप बोल रहे हैं मैं ज़मीन, तो जब आप सक्षम, सबल और समर्थ नहीं रहेंगे, रिटायरमेंट के नज़दीक पहुंच, क्योंकि बच्चों की शादी और एजुकेशन होते होते आप 45-50 क्रॉस कर चुके होंगे, उस समय जब आपकी क्षमताएं अभी जितनी नहीं होगी, तब अभी आपके पास पावर है, लेकिन तब आपके पास ज़मीन भी नहीं होगी, गोल्ड भी नहीं होगा और क्षमता भी नहीं होगी। क्यों करना चाहते हैं ऐसा? कौन से एंगल से ये अच्छी फाइनेंशियल प्लानिंग कहलाती है, बताइए उस प्रोस्पेक्ट को। वो समझता है, वो इस बात को समझता है। जब आप family first diary लेकर जाएंगे, प्रोफेशनली उसके सामने सारा एक्सप्लेन करेंगे, मैंने जो तरीके बताए हैं, मैंने जो स्टेटमेंट्स दिए, वो जब उसको देंगे तो समझता है व्यक्ति। उसको अभी तक इस तरह से किसी ने समझाया नहीं है शायद, है ना। सो उसको ये बताइए कि जब Need Analysis करते हैं तो आपको सर्टेन नीड के सामने सर्टेन प्रोडक्ट ही लेना पड़ेगा। गोल्ड क्यों नहीं लेना मैंने बताया, जमीन क्यों नहीं कंसीडर कर, उसको बोलिए कि ये सब बोनस है, है ना। आप खाना खाते हैं, खाना खाते हैं तो रोटी चावल दाल तो चाहिए ही चाहिए। आइसक्रीम मिल गई, वाह मजा आ गया, गुलाब जामुन मिल गया और मजा आ गया, पान खाया तो बहुत मजा आ गया। ये जो जमीन, गोल्ड और म्यूचुअल फंड है ना, ये आइसक्रीम, पान और मिठाई है। मिल गया वेरी गुड, नहीं मिला रोटी तो चाहिए ही चाहिए, है ना। और हर व्यक्ति पहले ना रोटी का इंतजाम करता है, है ना। और आइसक्रीम इतनी सी होती है लेकिन रोटी इतनी होती है, है ना। पान इतना सा होता है लेकिन रोटी चावल ज़्यादा खाते हैं। ठीक वैसे ही इन्वेस्टमेंट पोर्टफोलियो का भी होता है। देखो प्रकृति से जुड़ा हुआ है सब कुछ, मनुष्य के स्वभाव से जुड़ा है सब कुछ, नीड जरूरत से जुड़ा हुआ है सब कुछ। आपके खाने की थाली में जितना प्रतिशत रोटी चावल दाल का होता है उतना ही प्रतिशत आपके इन्वेस्टमेंट पोर्टफोलियो में life insurance का होना चाहिए। आपके खाने में जितना प्रतिशत मिठाई का होता है, जितना प्रतिशत पान और सलाद पापड़ अचार का होता है, उतना ही प्रतिशत आपका गोल्ड, म्यूचुअल फंड और शेयर में होना चाहिए। Simple सा नियम है, है ना। इसमें कोई रॉकेट साइंस की जरूरत नहीं है, एमबीए करने की जरूरत नहीं है, कॉमन सेंस लगाने की जरूरत है। अभी भारतीय परिवार जिस स्थिति से गुजर रहा है, एक आम भारतीय परिवार जिस सिचुएशन में है, उस सिचुएशन में उसको पहले बेसिक नीड कवर करनी पड़ेगी, है ना। ये ठीक वैसा ही है कि आप गांव में जाते हैं और गांव में जाकर लोगों को बोलते हैं कि भारत आपका देश है और आपको गर्व होना चाहिए कि हमने पाकिस्तान के ऊपर हमला कर दिया और आपको गर्व होना चाहिए कि हमने, है ना, कारगिल युद्ध जीता। बोले खाने के पैसे नहीं मेरे पास, बच्चा रो रहा है, उसको दूध चाहिए। नहीं बोलो वंदे मातरम बोलो, गर्व के साथ बोलो हम भारतीय। अरे उसको पैसा, रोटी चाहिए उसको, है ना, उसको दूध चाहिए। बेसिक नीड। सेल्फ एक्चुअलाइजेशन बहुत बाद में आता है, है ना, एस्टीम नीड बहुत बाद में आता है, पहले रोटी आती है। ठीक वैसे ही प्रायोरिटी में आता है, है ना। सबसे पहले बेस आएगा आपका life insurance, उसके बाद आएगी आपके बाकी सारी नीड, उसके बाकी सारे प्रोडक्ट जो हैं वो आपके पीपीएफ भी कर सकते हैं और जो भी आपको एफडी करना है वो कर सकते हैं। ऊपर बढ़ते बढ़ते, जैसे वो ट्रायंगल छोटा होता है ना, ऊपर बढ़ते बढ़ते शेयर मार्केट और म्यूचुअल फंड आएगा। मैं शेयर मार्केट और म्यूचुअल फंड के खिलाफ नहीं हूँ, समझ लेना इस चीज़ को, है ना। मैं कह रहा हूँ कि उसकी जरूरत बाद में आएगी, उसका पोजिशनिंग बाद में आएगा। पहले रोटी चावल का इंतजाम करना पड़ेगा, उसके बाद मिठाई सलाद पापड़ अचार का और पान का इंतजाम करेंगे। ये बताइए प्रोस्पेक्ट को, है ना। यहाँ वो एक कहावत सुनी होगी आपने कि जेब में नहीं दाने और अम्मा चली भुनाने, है। खाने के इंतजाम किया नहीं और शेयर मार्केट में खेल रहे हैं सब। नहीं, हमको रिटर्न ज़्यादा मिलेगा, रिटर्न ज़्यादा नहीं मिलेगा, प्रोबेबिलिटी ऑफ हाई रिटर्न, ज़्यादा रिटर्न मिलने की संभावना है, ठीक है। खाना खाना ही पड़ेगा, इसकी संभावना नहीं, इसकी खाना ही पड़ेगा, पड़ेगा कि नहीं पड़ेगा पता नहीं, ऐसा नहीं होता है, है ना। सो हाँ, वो प्रोस्पेक्ट को बोलेगा बिल्कुल करिए, देखो म्यूचुअल फंड का एसआईपी करवाइए, है ना, शेयर मार्केट में भी पैसा डालिए, कोई हर्ज नहीं है। तो ये पैसे का क्या करेंगे, अगर नहीं आया कोई रिस्क नहीं है क्योंकि आपका प्लानिंग है, और अगर आ गया फॉरेन ट्रिप करने चले जाइएगा, है ना। अगर पैसा आ गया म्यूचुअल फंड का तो बेटी का डेस्टिनेशन वेडिंग कर दीजिएगा। अगर पैसा आ गया म्यूचुअल फंड का शेयर मार्केट का तो बेटे को अमेरिका पढ़ने भेज देना। लेकिन अगर शेयर मार्केट का नहीं आया तो कहीं ऐसा ना हो कि इंडिया में भी डॉक्टरी नहीं कर पाए और कंपाउंडर बनना पड़े। कहीं ऐसा ना हो कि शेयर मार्केट से एसआईपी से पैसा नहीं आया तो पायलट का कोर्स करने की जगह उसको कोर्स करना पड़े ग्राउंड स्टाफ का, है ना। सो ये रिस्क नहीं ले सकते। सो Need Analysis को मैं कंक्लूड कर रहा हूँ। आपने फैक्ट फाइंडिंग किया पेज नंबर 1 से लेकर 60 तक, उन सारे के सारे को आपने 65 नंबर पेज पे मार्किंग किया कौन कौन सा पैसा आने वाला है। उसके बाद आपने पेज नंबर 65 पे आपने आइडेंटिफाई किया कौन कौन सी नीड है उसकी, in case of survival, in case of death. और उसके बाद ये जो पैसा जाने वाला है उसका रेड कलर से मार्किंग करेंगे इस लाइफ लाइन के नीचे, है ना, रेड कलर से मार्किंग करेंगे, पूरी पिक्चर क्लियर हो जाएगी प्रोस्पेक्ट को। और उसके बाद पेज नंबर 66 पे जब आप जाएंगे तो वहां पर जाकर आपको प्रोस्पेक्ट को देना है, बहुत ध्यान से सुनना, वहां पर लिखा हुआ है एक्सपर्ट रिकमेंडेशन। ये एक्सपर्ट रिकमेंडेशन यहाँ पर आपको हाथ से लिख कर देना है कि आपको इस नीड के लिए इतने सम एश्योर्ड का, इतने टर्म का प्लान लेना चाहिए। मेरी बात बहुत ध्यान से सुनना, मैंने यहाँ पर प्रीमियम नहीं बोला है, मैंने सम एश्योर्ड बोला है, ठीक है। यहाँ पर आपको सम एश्योर्ड लिखना है। फिर आपको कौन से प्रोडक्ट, कौन सी नीड के लिए कौन सा प्रोडक्ट लेना है, कितने सम एश्योर्ड का लेना है, कितने टर्म का लेना है, और लास्ट कॉलम में लिखना है उसका प्रीमियम कितना होगा। देखिए एक चीज़ समझना पड़ेगा आपको, यहाँ पर आपको हाथ से क्यों रिकमेंडेशन लिखना है, उसके बाद साइन क्यों करना है, मेरी बात को बहुत ध्यान से सुनना है। यहाँ पर साइन करके तारीख क्यों डालनी है, ये एग्जैक्टली वही काम है जो डॉक्टर करता है, है ना। डॉक्टर आपको दवा देता है और फिर नीचे साइन करता है कि आपको मेरे हिसाब से आपके जो भी आपने डेटा दिया है उसके आधार पर ये आपको सॉल्यूशन दवा लेनी चाहिए। अब आप लो या नहीं लो वो आपका विषय है, डॉक्टर का विषय नहीं है। ठीक वैसे ही आप ये उसको लिख कर दीजिए प्रोस्पेक्ट को कि मेरे हिसाब से ये लेना चाहिए, नीचे तारीख डालिए, साइन करिए। इससे क्या बेनिफिट होगा? इससे दो बेनिफिट होंगे। पहला बेनिफिट तो ये होगा कि आप अपने आप को प्रोफेशनल के रूप में एस्टेब्लिश कर रहे हैं। आप एक पैम्पलेट लेकर नहीं गए हैं झोला छाप एजेंट की तरह, या आप रेडीमेड कंप्यूटर से ऑलरेडी प्रिंट आउट निकाल कर लेकर नहीं गए हैं अपने हिसाब से मर्जी से अमाउंट बनाकर। आपने ये सारा एनालिसिस किया है, कस्टमाइज्ड है ये सारा, है ना, और आप उस एनालिसिस के बाद उसको रेकमेंड कर रहे हैं कि मेरे हिसाब से आपको लेना, तो आपकी एक प्रोफेशनल इमेज बनती है और हर प्रोफेशनल व्यक्ति ऐसा ही करता है, है ना। सीए भी आपको रिटर्न में लिख कर देता है, वकील भी लिख कर देता है, डॉक्टर भी लिख कर देता है। कोई भी व्यक्ति ना रेडीमेड पैम्पलेट नहीं रखते हैं कि हाँ हाँ भैया जमीन का प्रॉब्लम है, ये ब्लू पैम्पलेट वाला ले लो, और सीए बोलता है कि अच्छा आपका रिटर्न भरना है, ये हरा वाला पैम्पलेट ले लो। डॉक्टर के पास जाते हो सर्दी जुकाम है, ये लाल वाला पैम्पलेट ले लो। ऐसा नहीं होता है, है ना। कोई व्यक्ति पैम्पलेट से धंधा नहीं करते, बंद कर दीजिए सब कुछ। और अगर आप नहीं कर रहे हैं वेरी गुड, और अगर कर रहे हैं तो इसको बंद कर दीजिए, क्योंकि बहुत जल्दी कस्टमर जो है ना उसको धीरे धीरे समझ में आने लगा है कि ये झोला छाप एजेंट लोग हैं, कुरियर वाले लोग हैं, है ना। पैम्पलेट लेके आ जाते हैं एक सिंगल पेज और आकर बोलते हैं कि ये ले लो, और फिर 30% कमीशन किस बात का दें भैया इसको। प्रोफेशनल बनिए, है ना, प्रोफेशनल बनना पड़ेगा आपको। प्रोफेशनल बनने के लिए ये जो तरीका मैं आपको बता रहा हूँ ये है, लिख कर दीजिए उसको एनालिसिस के बाद। नाउ अब जो आपने उसको सॉल्यूशन दिया ना, वो प्रोडक्ट नहीं है, वो प्रोडक्ट नहीं है, वो सॉल्यूशन है। उसकी नीड का उसकी डेटा के आधार पर बताया हुआ सॉल्यूशन है। और ये इतना मुश्किल नहीं है, जब आप इसको करेंगे एक बार खुद का करेंगे, दो चार बार करेंगे, प्रैक्टिस हो जाएगी आपकी, ठीक है। अच्छा, दूसरा इसका बेनिफिट क्या समझना पड़ेगा, मैं बहुत बड़ा स्टेटमेंट दे रहा हूं, मेरी बात को बहुत ध्यान सुनना, इस वीडियो को सेव करके रखना। देखिए अभी जो भी क्लेम आ रहे हैं ना, अभी जितने भी क्लेम्स आ रहे हैं वो मोटे मोटे तौर पर उन लोगों ने लिए थे जिन्होंने जो आज से 15-20 साल पहले लिए थे ना। तो वो व्यक्ति जिंदा है या अगर उसकी डेथ भी हो गई है तो आपके और मेरे पापा की एज वाले लोगों के लिए वे प्लान है जो अभी मैच्योर हो रहे हैं। आप उसको क्लेम देने जाते हैं या सपोज डेथ हो गई तो भी क्लेम देने जाते हैं, तो उसकी वाइफ ज़्यादा कुछ बोलती नहीं है, वो जो ले लेती है, कोई प्रॉब्लम नहीं है। प्रॉब्लम आपकी और मेरी जनरेशन में भी नहीं आने वाली है, है ना, कि आज आपकी और मेरी वाइफ थोड़ी सी अलर्ट है, है ना, थोड़ी ज़्यादा एजुकेटेड है, थोड़ा अवेयरनेस उसमें ज़्यादा है, लेकिन फिर भी इंश्योरेंस को लेकर उतनी जागृति नहीं, उतना इन्वॉल्वमेंट नहीं है, है ना। अब पति ने लिया है, पति ने बताया भी नहीं, अगर बताया है तो जब भी कुछ अगर घटना हो गई तो आप क्लेम दे देंगे। लेकिन मेरी बात बहुत ध्यान से सुनना, बहुत जल्दी वो दिन आने वाला है और इस वीडियो को सेव करके रखना, बहुत जल्दी वो दिन आने वाला है। जो लोग अभी 25, 30, 35 की एज वाले लोग हैं ना, 25 to 35 वाले लोग जो इंश्योरेंस ले रहे हैं ना, ये जनरेशन को समझिए आप। ये जनरेशन कौन सी जनरेशन है? जिन जो हस्बैंड और वाइफ, लड़का और लड़की, मेल और फीमेल, स्त्री पुरुष, दोनों एजुकेटेड हैं, दोनों वेल टू do है, दोनों दिमाग लगाना जानते हैं, दोनों एक्टिव हैं, दोनों इन्वॉल्व हैं, है ना। अभी खाली लड़का अकेला प्लानिंग नहीं करता है, लड़की भी उसमें शामिल होती है, पत्नी भी शामिल होती है, राइट और रॉन्ग, है ना। तो ऐसी सिचुएशन में अगर आपने उसको ये लिख कर नहीं दिया, ध्यान से सुनना मेरी बात, अगर आपने उसको लिख कर नहीं दिया तुमको 90 लाख रुपए की जरूरत है रिटायर मेंटेनेंस एक्सपेंसेस के लिए, तुमको 18 लाख 19 72,000 रुपए की जरूरत है रिटायरमेंट के लिए, इतने रुपए की जरूरत है, इतने रुपए की जरूरत है, इतने रुपए की जरूरत है, ये लिख कर नहीं दिया आपने, बहुत जल्दी वो दिन आने वाला है फ्रेंड्स, जब अगर हस्बैंड की डेथ हो गई, अगर हस्बैंड की डेथ हो गई और आप 1.5 लाख रुपए का चेक लेकर पहुंचे वहां पर, 2 लाख, 5 लाख, 10 लाख का चेक लेकर पहुंचे वहां पर क्लेम करने के लिए, वो वाइफ जो है, वो जो विडो है, वो आपके ऊपर कोर्ट केस करेगी, वो आपके ऊपर कोर्ट केस करेगी कि तुम एक्सपर्ट थे, तुमने क्यों नहीं बताया मेरे पति को कि कितना इंश्योरेंस होना चाहिए था, है ना। वो नेग्लिजेंस इन ड्यूटी कहलाएगा, ये नेग्लिजेंस इन ड्यूटी कहलाएगा। जैसे अभी हो ही रहा है, अभी क्या होता है, पुराने जमाने में नहीं होता था, लेकिन अभी क्या होता है, अगर किसी व्यक्ति की डेथ हो जाती है हॉस्पिटल में ले जाने के बाद, तो डॉक्टर के ऊपर क्लेम आता है, डॉक्टर के ऊपर लोग आरोप लगाते हैं, केस भी कर देते हैं कि इसकी लापरवाही की वजह से, है ना, ड्यूटी में लापरवाही की वजह से इस व्यक्ति की डेथ हो गई। और कोर्ट केसेस बहुत सारे आपने देखे होंगे जो डॉक्टर के अगेंस्ट भी जाते हैं, राइट। सो अभी जागृति धीरे धीरे फाइनेंस में भी आने वाली है, फाइनेंशियल एडवाइजर में भी आने वाली है। आपको बहुत अलर्ट रहना पड़ेगा, प्रोफेशनल बनना ही, ये ऑप्शन नहीं है, ये ऑप्शन नहीं है, आपको प्रोफेशनल बनना ही पड़ेगा, है ना। तो आप अगर आपने लिख कर दिया है ये सारा, तो आप उसके बाद को बता सको कि देखो मैंने बोला था 90 लाख रुपए का, आपके पति ने 5 लाख रुपए का इंश्योरेंस लिया। मैंने बोला था 18,72,000 का, आपके पति ने बोला नहीं मुझे 75,000 रुपए का दे दो, so I am not defaulter, आपके पति ने मना किया था। लेकिन अगर आपने लिख कर नहीं दिया है तो आप डिफॉल्टर होंगे। ये, और मैं बड़े दिल से करूं, ये आपकी जिम्मेदारी है। प्रोस्पेक्ट अगर इतना फाइनेंशियल एक्सपर्ट होता ना, एनालिसिस करने का, फाइनेंशियल प्लानिंग का, तो कर चुका होता ना, आपकी और मेरी जरूरत नहीं पड़ती।
है ना। उसको जैसे दवा के बारे में थोड़ी बहुत पता होता है कि सिर दुख रहा है तो सेरिडोन ले लो, या पेट दुख रहा है तो बैरालगन ले लो, या पुदीनहरा ले लो, इतना पता होता है। एग्जैक्टली वैसे ही फाइनेंस के क्षेत्र में भी इतना ही पता होता है प्रोस्पेक्ट को। आप एक्सपर्ट हैं, आप एक्सपर्ट हैं फाइनेंशियल प्लानिंग के, ये आपकी जिम्मेदारी बनती है कि आप उसको सही सलाह दें। वो ले या नहीं ले आपके कंट्रोल में नहीं है, लेकिन देना तो आपके कंट्रोल में है ना। तो सही सलाह दीजिए आप उसको, और आप अगर आपने रिटर्न में दी हुई है, आपकी प्रोफेशनल इमेज बनती है और आप अपना फ्यूचर भी सिक्योर करते हैं कि मैंने बोला था लेने के लिए, ठीक है। इसका एक और बेनिफिट क्या होगा पता है? अगर आपने उस व्यक्ति को बोला ओके 90 लाख रुपए का आपको इंश्योरेंस लेना चाहिए उदाहरण के तौर पे, और अभी उसके किसी भी वजह से फाइनेंशियल प्लानिंग नहीं है, अरेंजमेंट नहीं है या तैयारी नहीं, तो वो बोलेगा कि नहीं ठीक है अभी हम 50 लाख का लेते हैं, लेकिन उसको ये पता है मन में कि होना 90 का चाहिए था, राइट और रॉन्ग, ये होना 90 का चाहिए था, उसने कम करके 50 का लिया है। तो जैसे ही नेक्स्ट ऑप्शन अवेलेबल आएगा उसके पास, जैसे ही नेक्स्ट फंड अवेलेबल होगा, वो क्या करेगा, वो बाकी का 40 लाख भी कवर कर लेगा। अगर ये आपने नहीं किया और आपने जस्ट उच्चक जाकर रैंडमली कुछ अमाउंट बोला कि 50 लाख का इंश्योरेंस लीजिए, और वो व्यक्ति बोलता है आपने उसको सपोज बोला 1 करोड़ का इंश्योरेंस लीजिए, और उसने बोला नहीं अभी 50 लाख का ही लेंगे, अब बाकी का जो 50 लाख है इसका कोई लॉजिकल कंक्लूजन होने वाला है नहीं। उसको लगेगा नहीं मेरे पास है, मैंने तो आया था लिया हुआ है, 50 लाख है मेरे पास। लेकिन अगर आपने ऑन पेपर अगर उसको दिया हुआ है तो कितना होना चाहिए, उसमें से उसने कितना लिया है, तो एक गैप उसको समझ में आ रहा होगा। I hope आप मेरी बात को समझ पा रहे हैं। सो इस तरह से जब आप Need Analysis करके डायरी उसको देंगे, सॉल्यूशन देंगे, तो आपकी एक प्रोफेशनल इमेज बनेगी, और प्रोफेशनल इमेज बनेगी तो धीरे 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 आप उन सभी झोला छाप एजेंट से ऊपर उठ जाएंगे, अपनी एक ऐसी पोजीशन क्रिएट कर पाएंगे जहां पर लोग आपको रेकमेंड करना शुरू करेंगे। आप इस तरह से professional advisor बनिए, बहुत जल्दी, ये मेरा वादा है आपसे, बहुत जल्दी आप फीस चार्ज करना शुरू कर सकेंगे। क्यों? क्योंकि मार्केट में धीरे धीरे लोगों को एडवाइजर की वैल्यू समझ में आ रही है, लेकिन एडवाइजर की वैल्यू समझ में आ रही है, झोला छाप एजेंट की वैल्यू समझ में नहीं आ रही, उसकी भी पोल खुल रही है, है ना। सो आप अभी से अपने आप को एस्टेब्लिश करना शुरू करिए। 2022 का साल इंश्योरेंस इंडस्ट्री का गोल्डन ईयर होने वाला है मेरे प्रेडिक्शंस के हिसाब से। सो तब तक आप अपने आप को एस्टेब्लिश कर लीजिए, family first diary use करिए, ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को ये दीजिए, एक्सप्लेन करिए। वो अभी अभी के अभी पॉलिसी दीजिए, जिद मत करिए। लेकिन आपने वहां पर ही डायरी रखी, आपने रुमाल रख दिया दरअसल उस व्यक्ति के ऊपर, आप बोल पाएंगे, और कोई और व्यक्ति आएगा तो बोले नहीं नहीं ये तो मेरे पास ऑलरेडी है। क्यों? क्योंकि आपने उसको दे दिया है, है ना। सो आप प्रोफेशनल टूल यूज करिए, प्रोफेशनल बनिए, भविष्य आपके हाथ में रहेगा। I hope इस वीडियो का आप बार बार देख के इसको दोबारा से अच्छी तरह से समझेंगे और मैं आपके सारे प्रश्नों का जवाब दे पाया हूं। अगर फिर भी कोई प्रश्न रह गया है मुझे आप बेहिचक वापस से पूछ सकते हैं। All the best.